नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका स्पेशली ब्लॉग में। मैं हूं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं यहाँ पर ठीक हूँ। आज का दिन वापस मन थोड़ा सा कच्चा है और बेचारा सोनू बाहर बैठा है और इसके साथ ही छोटू भी है। तो आज है ना पानी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था, एक्चुअली पानी वाला आ गया था तो कैंपर खाली नहीं हुआ था, पीने का पानी इसमें डाल लिया है तो इसी से काम चला लूँगी शाम को। तो चेरी में से पानी निकालने की ज़रूरत नहीं है, खरीदे हुए पानी है तो उस हिसाब से मतलब खर्चा भी तो करना पड़ेगा ना। तो उसी पानी से थोड़ा थोड़ा जो भी काम वगैरह हो, चावल इसी से धोऊंगी, बच्चों का खाना है तो खास करके तो इसी पानी से, यानी मीठा पानी से बिसलरी वाला इसे धोएंगे। तो देख सकते हैं दो बार धो लिया चावल को। और जो बासमती चावल होती है वो थोड़ा साफ ही होती है, इसमें इतना डस्ट वगैरह नहीं होता है। तो धुले हुए को डाल देंगे। वैसे 10-15 मिनट पहले अगर चावल को भिगो के रखते हैं ना तो जल्दी पक जाता है, लेकिन ऐसे बना रही हूँ, कोई दिक्कत नहीं। ड्राई फ्रूट्स को मैंने यहाँ पे इस तरह चॉप कर लिया है, क्योंकि है ना छोटे छोटे नहीं करेंगे ना बच्चे नहीं खा पाता, छोटू के गले में फंसने के डर रहता है। तो इस तरह से काट लिया है। और देखिए यहाँ पे हरा धनिया ले लिया थोड़ा सा, और एक छोटा सा टमाटर ले लिया, और छोटी सी प्याज काट लिया, और ये है आलू। मतलब इतने से सब्जी बनाऊंगी बस कि बच्चों का हो जाए, इसके आगे और कुछ नहीं बनाऊंगी। और इधर जो है खीर बन रही है, सोनू और छोटू दोनों बाहर मतलब खेल रहा है, और एक जने ये छोटू तो ग्लास लेके घूम रहा है। आसमान जो है बहुत ही ज़्यादा बादल छाया हुआ है। कल रात को सारे रात बारिश हुई है, पानी कहीं कहीं पे है ना बहुत ज़्यादा जमा हुआ है, अभी भी है ना रास्ता गीला है। और ड्राई फ्रूट्स को भुनी तो नहीं, ऐसे कच्चे डाल दूंगी, तो भून लेती थोड़ा अच्छा रहता है, लेकिन बिना भुने डालूंगी क्योंकि खीर जो है ना ऑलमोस्ट पक चुकी है। देखिए दूध बहुत ज़्यादा सूख चुका है, लेट हो गई, मैं थोड़ा उधर काम में लग गई थी तो इधर दूध पूरा सूख चुका है, तो इस वजह से है ना ऐसे डालना पड़ेगा। तो देखिए अब डालूंगी चीनी, चीनी कम ही डालूंगी, बच्चे हैं तो ज़्यादा मीठा पसंद नहीं करते तो फिर वो खाएंगे नहीं। छोटू पास में खड़ा था, जो चीनी है ना डुल गई पूरा, अब वो नहीं उठाऊंगी क्योंकि पट्टी थोड़ा गंदा ही है। इतना चीनी डालूंगी काफ़ी है इतना। गुड़ से बना लेती लेकिन इतना टाइम नहीं है, गुड़ से बनाने में है ना ठंडा होगा उसके बाद में फिर करनी पड़ेगी। तो देखिए इसीलिए चीनी डाल रही हूँ, नहीं तो आज सोची थी कि गुड़ से बनाऊंगी खीर। गुड़ से बहुत ही अच्छी बनती है, लेकिन उसके लिए टाइम चाहिए होता थोड़ा सा, जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पर आता है उसके बाद में फिर करते हैं। तो देखिए हमारा खीर जो है बनकर बिल्कुल रेडी है। तो थोड़ा सा मतलब हल्का सा पतला है, पर ये जब ठंड हो जाएगा ना तो सही हो जाएगा, परफेक्ट नाप बन जाएगी। तो अब गैस को ऑफ कर देते हैं।
खीर उतारने के बाद में मैं यहाँ पे बनाऊँगी सब्ज़ी ताकि एक साथ सारा काम हो जाए और बच्चों को मतलब जल्दी से खाना परोस दूँ। क्योंकि शाम के टाइम जो दूध देती हूँ ना, आज वो दूध उन्हें नहीं दूँगी, जो खाना बना रही हूँ यही दूँगी। बहुत दिन हो गए सोनू बोल रहे थे पराठा बनाओ पराठा बनाओ तो फाइनली आज इच्छा हो गई कि आज बच्चों के पसंद के बनाऊँ। तो आज मतलब जो भी खाना बन रहा है मेरे किचन में, वो मेरा सोनू का फरमाइश का है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया दो चम्मच तेल, क्योंकि बच्चों का खाना और आपने देखा है आलू थोड़ा ऐसा ही है। तो इस वजह से तेल मसाला वगैरह कम ही डालेंगे और जो भी है सब कुछ थोड़ा थोड़ा डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे दो चुटकी जीरा डाल दिया तो इतना काफ़ी है क्योंकि जीरा बच्चों को वैसे पसंद नहीं है, मुँह में आते उल्टी कर देता है। लेकिन आदत डलाने के लिए ना फिर डाल देती हूँ। दो पिंच जितना हींग डाल रही हूँ मैं हर सब्ज़ी में या फिर खिचड़ी में जो बच्चे के लिए होता है ना उसमें हींग तो डालती हूँ। और उसी के साथ प्याज डाल दिया है तो गैस को है ना देखिए मैं फूल कर रखी हूँ तो ज़्यादा देर तक वेट करना नहीं पड़ेगा। यहाँ पे आधी सेकंड मान लीजिए, यानी आधे मिनट तक फ्राई कर लूँगी और उसके बाद में जो है टमाटर रख रखी थी ना, उसे भी डाल दूँगी। ये थोड़े से प्याज है ना तो बहुत जल्दी मतलब फ्राई हो जाती है।
अब
इसमें थोड़ा सा यानी चुटकी भर जितना लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और चुटकी भर जितना नमक डाला और प्याज टमाटर को जो है अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो एक से डेढ़ मिनट बाद में ना इसमें ऑयल छोड़ना शुरू हो जाती है तो उसके बाद में बॉईल की हुई आलू को डाल दी और एक से डेढ़ मिनट तक फिर से मैंने पका लिया है, यानी फ्राई कर लिया। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल जो है अच्छे से पक चुका है। पका हुआ तो आलू पहले ही था, लेकिन मसाला के साथ में जो है अच्छी तरह फिर से फ्राई हो चुकी है। तो इसमें एक कप पानी डाल दिया। पानी इसलिए ज़्यादा डाला ताकि थोड़ा और सॉफ्ट हो जाए सब्ज़ी, इससे बच्चों को खाने में आसानी होती है। तो बारीक कटी हुई हरा धनिया डाल के बॉयल होने के लिए छोड़ दिया। तो देखिए सब्ज़ी अच्छे से बॉयल हो चुकी है। मैंने सब्ज़ी को सात मिनट तक पका लिया है धीमे गैस पर। तो हमारा सब्ज़ी जो है तैयार है। इसे खाली कर रही हूँ ताकि कढ़ाई माच कर रेडी कर सकूँ। तो उसके साथ ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा साफ़ सफाई कर रही हूँ, क्योंकि मैं अभी पूरी बनाऊँगी और यहाँ पे ऑयल वगैरह के छींटे लगी हुई है। तो दिन में कई बार साफ़ हो जाती है, लेकिन फिर भी गंदगी हो ही जाती है। तो फाइनली देखिए मैंने एक बार पोछा लगा दिया है। अब जो है दोबारा लगा दूँगी ताकि थोड़ा बहुत जो भी चिकनाहट वगैरह होती है वो अच्छे से साफ़ हो जाएगा और जगह कम होने की वजह से इस तरह से एडजस्ट करना पड़ता है। तो फाइनली जो है आप देख सकते हैं दोबारा भी मेरा पोछा लगाना कंप्लीट हो चुकी है।
उसके बाद में मैं यहाँ पे निकाल रही हूँ आटा। पहले तो सोचा था पूरी बनाऊँगी, फिर सोचा कि है ना तेल कम है और मौसम भी थोड़ा मतलब नमी सा हो गई है, रात से बरसात हो रही है तो फिर ऐसे मौसम में पूरी बनाऊँगी, हो सकता है बच्चों के खांसी मतलब पकड़ लें। छोटू का तो नहीं, लेकिन सोनू का खांसी ज़रूर हो जाती है। तो आटे में मैंने पहले ही नमक डाल लिया था और देखिए इस तरह मतलब आटा लगा रही हूँ, थोड़ा सा आटा बस तीन पराठा बन जाए, और जिसमें से एक तो सोनू खा लेगा और बाकी का जो है मुझे खानी है। रात को चावल वगैरह कुछ नहीं बनाऊँगी, बस पराठे खा लूँगी।
तो देखिए मेरा आटा लगकर बिल्कुल रेडी है और इसमें मेरी तीन ही पराठा बनी है। तो उधर तावा भी मैंने पहले ही धीमे गैस पर रख दिया था, गर्म हो चुकी है। तो जी तीन पराठा बनाएँगे, बस माँ बेटे का छोटा सा गृहस्थी है। तो एक पराठा बन चुकी है, एक गमले में है और तीसरा मेरे हाथ में है। अभी छोटू तो खाता नहीं है, उसका तो नाम लेना बस ये है, नाम का छोटू है, एक दो घास खा लेगा, वो भी मुश्किल है। लेकिन दलिया तो मुझे बनानी पड़ेगी क्योंकि एक रोटी खाएगा सोनू, थोड़ा बहुत दलिया खा लेगा तभी पेट भरेगा, नहीं तो। और दलिया मुझे वैसे भी बनानी है क्योंकि छोटू के लिए बनानी है, तो वहाँ पे थोड़ा सा सोनू के लिए भी डाल दूँगी तो एक साथ हो जाएगा।
इधर मेरी पराठा जो है एक तरफ से सीख चुका था, तो अब मैं लगा रही हूँ इसमें तेल, और मैं आज मूंगफली का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, घी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। घी वैसे रखी हुई तो है थोड़ी सी, लेकिन घी नहीं लगाऊँगी, और तेल से बना रही हूँ। तो देखिए एक साइड पलट दिया और फिर दूसरी साइड भी है ना सेम तरीके से पलट के और धीमे गैस करके इधर मैं आटा वगैरह जो है रख रही हूँ और बगुना को मांजने के लिए डाल दिया है, यानी गमले को। तो देखिए इधर मेरा पराठा जो है अच्छे से है ना सीख चुकी है।
और
सारे पराठा को है ना आज तेल से यानी कम तेल डालकर इसी तरह से बनाकर तैयार करूँगी। और सोच रही हूँ हाथों हाथ बच्चों के खाना भी निकाल दूँ, लेकिन इसके लिए जो आटे के थोड़ा सा चून गिरा हुआ है उसे साइड में कर दिया और हाथ धो लिया और निकाल रही हूँ थाली। तो आज थाली और प्याली है ना मांजने में रखी हुई है, तो प्लेटें हैं वही निकालूँगी और दो प्याली वैसे ही है मतलब बड़े साइज़ की। तो देखिए मैंने यहाँ पे सोनू के लिए बर्तन निकाल लिया है ताकि बच्चे को खाना डाल दूँ, वो गर्मा गर्म पराठा खा भी लेगा। और उसका मतलब उसे पराठा बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन है ना मैं बना के नहीं देती हूँ क्योंकि उसे खांसी का प्रॉब्लम एनी टाइम रहती है, लगभग लगभग रही थी है, इस वजह से मैं देती नहीं हूँ। बाकी अगर उसका खांसी का प्रॉब्लम नहीं होता ना तो मैं उसे ज़रूर बना के देती एक दो दिन में, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। मुझे खुद को भी बहुत दुख है, लेकिन करने के लिए कुछ भी नहीं है। बच्चा अभी छोटा है, हो सकता है बड़े होने के बाद में सही हो। वो जब छोटा था ना और भी कई सारे प्रॉब्लम थी, लेकिन जैसे वो बड़ा थोड़ा सा मतलब जैसे अभी वो पाँच साल का हो चुका है तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम कम हो गई है। बाकी धीरे धीरे उम्मीद करती हूँ सारी जो प्रॉब्लम है सारी सही हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने डाल दिया बाबू को एक पराठा और इसमें से एक आलू का टुकड़ा और थोड़ी सी ग्रेवी। तो बच्चे इतने ही खाते हैं, इससे ज़्यादा खाते ही नहीं है, तो इतना ही हमारे परिवार के लिए काफ़ी है, सब्जी वगैरह जो भी है। तो देखिए मैंने डाल दिया है यहाँ पे सब्जी और निकालूंगी खीर। तो देखिए आधी किलो दूध का और एक मुट्ठी चावल का खीर है, इसमें हम लोगों का खा के और बच जाएगा।
क्योंकि बच्चे जितना खाएँगे सोनू बस इतना ही खाएगा, इसमें भी उसका मुँह आम जाता है। तो देखिए खाना लग चुका है, तो चलिए देती हूँ बाबू को।
और।
यहाँ पे हमारे सोनू बहुत ही ज़्यादा खुश है क्योंकि आज उसके मनपसंद खाना बनाया है, तो वो पहले हाथ उठ धो के तैयार था। तो देखिए देते ही खाने लग रहा है और छोटू हुआ बैठ गया खीर खाने के लिए चम्मच से, लेकिन वो डोल देगा तो जल्दी से मुझे आना पड़ेगा, नहीं तो सारा खाना बाबू बिखर सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, और मिलती हूँ फिर किसी नया वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।